तो यहां पर मैं लेकर आ गई हूँ गदिया की सबजी और यार यह मुझे लगता है कि सहरों के मार्केट में गदिया जल्दी नहीं मिल पाती मुझे तो आज तक नहीं मिली यह गदिया जो है वो मेरे गाउं से आई हुई थी तो मैंने सुचा कि चलो क्यों ना मैं रेसिपी स इसको मतलब अपने मंज से ही बनाया था लेकिन सबजी यार इतनी टेस्टी थी बहुत टेस्टी बनी थी तो मैंने सुचा कि और चलो मैं आप लोगों से इसे सेर कर देती हूं तो मैंने सबसे पहले जो गदिया थी उसको मैंने दो पाट में कट कर लिया था फिर जिस तरीक प्याज लसुन और हरी मिर्च इन सब को चॉप कर लिया था और दूसरी साइड में यह सूखा मसाला ले लिया है जिसमें यह गरम मसाला और यह इस पेसली मुझे यह मसाला बहुत पसंद है मैं भाई की सौप से लेके आई थी तो यह गरम मसाला ले लिया मैंने हल्दी मैं मैं दुआ दो कि दो तो इसमें थोड़ा सा जब पानी मनलब मैं रेकार में डाल दो फिर यह सबसे दो बहुतिता तो काफीत देश्टी है तो यहां हम सब पहले यह प्याज और लश्ण यह सब कुछ जो है वो अच्छे से बहून लेंगे और फिर चलते हैं हम यह मसाला जो है यह भी डाल देंगे इसमें कि यह भी बहुत अच्छे से जब भुन जाएगा थोड़ा सा टाइम लगता है इसको भुनने में और इसको तब तक भुनेंगे कि यह जो तेल है वो सेपरेट हो जाए इसमें तो यह देखिए यह हमारा मसाला जो भुन रहा है हाँ इसमें अच्छा तेल के मिलब कॉंटिटिश जो है तो थोड़ा सा ज्यादा पड़ती है और लस्चून प्याज यह सब भी थोड़ा सा ज्यादा पढता है तब यह अच्छी लगती है और कुछ लोग यार मैंने सुना है कि टमाटर भी ढालते हैं लेकिन मुझे आर नहीं पसंदा तो मैंने गाउं में पूछ था तो यह अपने आप ही लगा कि मुझे थोड़ा सा नहीं पसंद आएगा तो यह तेल जो है वह पूरी तरीके से सेपरेट हो गया है अब इसमें हम डाल देंगे जो हमारी बॉयल कीवी गदिया है उनको भी हम डाल देंगे और यह रही हमारी बूब सारे में डाल देंगे और इसको भी अच्छे से हैं ठिखनेंगे जो सबची जो जितनी अच्छी से भूनी होती हैं आश तो चल था पीड़ा ज्यादा क्वांटेटयी में टालू तो जब सब पनाव मैंगे था ज़या जो छो फूल को कि समय तो डूर इसको रोटी पराठा चावल चाहे जिस भी चीज के साथ खाओ और हाँ ये लास में मैंने नमक डाल दिया है क्योंकि नमक मैं भूल गई थी आप चाहो तो पहले भी डाल सकते हो तो यहां पर हमने नमक भी डाल दिया है और अब हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और तो बस अगर आपको हमारी गदिया के रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए बाब बाई टेक केर मिलते हैं नई रेसिपी